दोस्तों Facebook को बंद होना पड़ सकता है india के अंदर, उनको शायद टेम्परेरीली बैन किया जा सकता है या फिर परमानेंटली बैन किया जा सकता है, क्योंकि वो इंडियन पुलिस के साथ में कोऑपरेशन नहीं कर रही है। दरअसल एक मामला है जो है मंगलुरु के रहने वाले शैलेश कुमार का, जो कि saudi arabia के अंदर अरेस्ट हो चुके हैं और उनको पंद्रह साल की जेल सुना दी गई है, क्योंकि ऐसा कहा जा रहा है कि उन्होंने Facebook के ऊपर वहाँ के किंग और इस्लाम के बारे में अपशब्द कह दिए हैं Facebook पोस्ट के ऊपर, जिसकी वजह से उनको पुलिस ने अरेस्ट किया और उसके बाद में पंद्रह साल की जेल हो चुकी है उनको। तो यहाँ पर उनकी वाइफ का कहना है कि उन्होंने बिल्कुल भी ऐसा नहीं किया है, उन्होंने एक पिटीशन फाइल करी है और इसी के साथ साथ लोकल पुलिस स्टेशन में भी एक कंप्लेंट फाइल करी है कि उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। दरअसल saudi arabia के अंदर से ही उनको कुछ कॉलें आ रही थी ऐसी जिसके अंदर उनको थ्रेट किया जा रहा था, जिसकी वजह से उन्होंने डर के अपना फ़ोन नंबर वगैरह सब Social media से हटा दिया था और अपनी सभी प्रोफाइलें डिलीट कर दी थी। लेकिन किसी ने उनकी fake profile बना दी और उसके बाद में उसके ऊपर उनका फ़ोन नंबर, एड्रेस वगैरह सब डाल डूल के इस्लाम के बारे में गलत सलत बोलने लग गए और इसी के साथ साथ किंग के बारे में गलत बोलने लग गए saudi arabia के, जिसके बाद में भैया उनको अरेस्ट कर लिया गया। सो ये सारी जो चीज़ें उनके साथ में हुई है वो एक fake profile को लेके हुई है, जिसके बाद में मंगलुरु पुलिस चाहती थी कि भैया Facebook हमारे साथ में कोऑपरेट करे ताकि हम समझ सके कि भैया वो प्रोफाइल कब क्रिएट हुई है, क्या लोकेशन थी, क्या आईपी एड्रेस था, कौन सा डिवाइस यूज़ किया गया था। लेकिन Facebook के वही रट्टे हैं कि भैया हम तो प्राइवेसी रखना चाहते हैं अपने यूज़र की और हम कुछ भी नहीं बता सकते, ये वो इस तरीके की बात है। लेकिन एक इनोसेंट बंदा शायद उनकी ज़िद की वजह से पंद्रह साल तक जेल में रह सकता है, वो भी बिना वजह, क्या पता उसने नहीं किया हो। तो सिंपल सी बात करनी है Facebook को कि भैया उस fake profile के बारे में जानकारी देनी है इंडियन पुलिस को, लेकिन वो दे नहीं रही है, जिसकी वजह से यहाँ पर Karnataka high court ने कहा है कि भैया या तो जानकारी दो या फिर india से भगो, यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हारी, क्योंकि अब ज़रूरत का टाइम है जहाँ पर एक दूसरी कंट्री में हमारा बंदा फंसा हुआ है, उसको पंद्रह साल की जेल सुना दी गई है और तुम कह रहे हो कि ना हम ये सब नहीं करते। एटलीस्ट यही बता दो कि किस डेट पे वो प्रोफाइल क्रिएट की गई थी, क्योंकि ये भी हो सकता है कि उनके अरेस्ट होने से सिर्फ दो दिन या एक हफ्ते पहले ही वो प्रोफाइल क्रिएट करी गई हो, ताकि ऐसा मामला क्रिएट करवाया जा सके जिससे कि उनको अरेस्ट करवा दें। दोस्तों हम में से कई सारे लोगों के साथ में कई बार ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि जब हम किसी को कुछ मैसेज कर देते हैं और हम सोचते हैं यार इसको डिलीट नहीं करना, काश मैं इसको एडिट कर सकता, क्योंकि काफ़ी लंबा चौड़ा मैसेज लिख दिया है। तो अब आप उसको एडिट भी कर सकते हो, लेकिन आपको मौका मिलेगा सिर्फ पंद्रह मिनट का। मतलब जब भी आप मैसेज सेंड करोगे उसके पंद्रह मिनट पहले पहले ही आप एडिट कर दो तो चलेगा। तो इस तरीके का फीचर अब आ चुका है। अगर आपका व्हाट्सअप लेटेस्ट वाला है जो कि अपडेटेड है तो फिर ये फीचर आपको मिल जाएगा, जिसके अंदर अगर आपने कुछ लिखने में गलती कर दी है तो उसको एडिट भी किया जा सकता है। लेकिन इसके अंदर बस एक ही चीज़ होगी कि भाई मैसेज के ऊपर फिर एडिटेड लिखा हुआ आ जाएगा। खैर उससे हमें क्या फर्क पड़ता है। दोस्तों हाईवे के ऊपर अक्सर आपको टोल प्लाजा तो देखने को मिलते होंगे, जहां पर आपका फास्टैग यूज हो जाता है, जिससे कि ऑटोमेटिकली ही पैसे कट जाते हैं। आपको कहीं भी इतना ज़्यादा मतलब पैसे निकालो दो ये सब करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन मयार टोल प्लाजा है हरियाणा के हिसार के अंदर, जहां पर एक बंदे से पेटीएम फास्टैग ने करीबन 9 करोड़ रुपए मांग लिए। दरअसल इस बंदे को पता तब चला जब इसका फास्टैग काम ही नहीं कर रहा था, जिसके बाद में इसे कैश दे के वहां से निकलना पड़ा और बार बार हर टोल प्लाजा पे इसको एरर आ रही थी इनसफिशिएंट बैलेंस। तो इसको लगा पता नहीं फास्टैग शायद साफ ना हो या इनका कैमरा डिटेक्ट नहीं कर पा रहा हो, इस तरीके का इशू होगा, क्योंकि देखो फास्टैग के अंदर पैसे होंगे तो ऑटोमेटिकली कट जाएंगे। अब ये कह रहा है इनसफिशिएंट बैलेंस कैसे हो सकता है यार, हज़ार पाँच सौ का तो रिचार्ज मैंने करवाया था। तो आगे चल के इसको मालूम चलता है कि भैया इसका व्हीकल ब्लैकलिस्ट हो चुका है ड्यू टू इनसफिशिएंट बैलेंस। इसके पास में बैलेंस ही नहीं था कि ये 9 करोड़ रुपए पे कर पाए, क्योंकि फास्टैग ने इससे 9 करोड़ रुपए की डिमांड करी थी, जहां पर एनएचआई की तरफ से आ रहा था कि भैया 9 करोड़ रुपए तुम्हें भरने पड़ेंगे, टोल टैक्स जो तुम्हारा ड्यू रहता है वो भरना पड़ेगा। तो दरअसल यहाँ पे हो क्या रहा था कि वो टोल टैक्स था सिर्फ 90 रुपये का, लेकिन टेक्निकल ग्लिच की वजह से वो 9 करोड़ का दिखा रहा था। जिसके बाद में इसने पेटीएम के कस्टमर केयर से बात करी थी तो मालूम चला कि भैया ये टेक्निकल ग्लिच है जिसको रिजॉल्व कर दिया गया बाद में। तो देखो अगर ये डायरेक्टली बैंक से जुड़ा होता और ये होती कोई मोटी असामी की है भैया बैंक अकाउंट में 15-20 करोड़ रुपए, तो सीधा ही 9 करोड़ रुपए कटते। दोस्तों पाकिस्तान के एक रिपोर्टर के बारे में तो आप जानते होंगे जिसको चांद नवाब कहा जाता है, जो कि रेलवे स्टेशन पे रिपोर्टिंग कर रहा होता है और वो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो जाता है। तो उसी तरीके की एक और रिपोर्टिंग सामने निकल कर आई है पाकिस्तान से, जहां पर इस वक्त में साइक्लोन तो देखो चल ही रहा है, तो उसको दिखाने के लिए ये बंदा आया और इसने कहा कि भैया दिखाता हूँ मैं पानी कितना गहरा है, समुद्र का पानी किस हद तक आगे बढ़ चुका है और कितनी गहराई है। तो उसको दिखाने के लिए ये डायरेक्टली पानी में ही कूद गया और उसके बाद में भैया पूरा डूब के दिखा रहा है कि कितनी गहराई है, मतलब हाथ बाहर निकाल के कि इतनी गहराई है उतनी गहराई है। तो इस तरीके की रिपोर्टिंग शायद ही आपने कहीं देखी होगी, जो कि चांद नवाब को भी फेल कर चुकी है, जो कि काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रखा था एक टाइम पे। लेकिन आज से चांद नवाब नहीं अब्दुल रहमान को याद करेगी दुनिया, उनकी इतनी रियलिस्टिक और खतरों के खिलाड़ी वाली रिपोर्टिंग को लेकर।
से ये लहर देखें आप और थोड़ा सा अवाम आपको नजर आ रहा होगा, पब्लिक यहाँ पर चल रही है और मेरे साथ यहाँ पर कैमरामैन आपको बताएगा कि पब्लिक बैठी हुई है और यहाँ पर जो मसले मसाइल हो रहे हैं उन मसाइल का यही हल है कि पानी कितने देर।